घोसी उपचुनाओ में जीत का सहरा समाजवादी पार्टी के सिर क्या सजा अखिलेश यादव तो फूले नहीं समाए उन्होंने भले ही मीडिया के सामने कुछ ना कहा हो लेकिन ट्विटर के जर ये वो लगातार जीत का जश्न मनाते और बीजेपी की हसी उड़ाते नजर आए लेकिन इसी बीच कनोज से बीजेपी सांसत सुबरत पाठक ने भी बिना नाम लिए अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए समाजवादी पार्टी की तुलना जिमबाववे और बांगलादेश की क्रिकेट टीम से कर दी सुबरत पाठक ने ट्वीट करते हुए लिखा ओवर कॉन्फिडेंस और अपने द्वारा की गई गलतियों के कारण से कभी जिमबाववे या बांगलादेश की टीम भारत से जीत जाती थी तो इसका मतलब ये नहीं कि वो वर्ल्ड कप जीत गए हों लेकिन उत्तर प्रदेश के एक नेता गलती से मिली जीत पर ऐसा बौकला है कि देश का अपमान करने से भी नहीं चूके खैर देश को जी 20 की कामियावी पर गर्व है और मेरी नजर में जी 20 में जी का अर्थ है गैरंटी वो भी मोदी की विकसित भारत के लिए वैसे सोशल मीडिया पर कुछ लोग इनहीं नेता जी से पूछ रहे हैं कि क्रिकेट में T20 संसकरण में T का क्या अर्थ होता है अब वो ये भी बता दें तो अच्छा है तो सुबरत पाठक ने घोसी में सपा को मिली जीत को गलती से मिला हुआ बता दिया है वहीं अखिलेश यादव पर भी निशाना साधा है बता दें कि घोसी में जीत के बाद अखिलेश यादव ने ट्विटर पर लिखा था कोई पूछ रहा है जी 20 में जी का मतलब घोसी है क्या इस ट्वीट को लेकर अखिलेश यादव की काफी आलोचना भी हुई थी ब्यूरो रिपोर्ट यूपी तक